Hello friends, welcome on my YouTube channel the Mobile Setting. OPPO ने अपने second operating system ColorOS को बहुत ही ज्यादा अपडेट कर दिया और जिसका लेटेस्ट वर्जन है ColorOS 11। आज मैं आपको ColorOS 11 का एक बहुत ही बेहतरीन फीचर बताने वाला हूं। मेरे पास है यहां पर अपडेटेड वर्जन में ColorOS 11 का एक मोबाइल, और ColorOS 11 का सबसे बेहतरीन फीचर ये होता है कि आप अपने मोबाइल में कभी-कभी सिर्फ टाइम देखना चाहते हैं और उसके लिए आपको टाइम देखने के लिए आपको अपनी मोबाइल की जो डिस्प्ले है वो वेकअप करनी पड़ती है, तभी आपको टाइम डिस्प्ले होता है। या फिर आप अपने मोबाइल की डिस्प्ले पर ज्यादा कस्टमाइजेशन नहीं कर सकते। ऑफ स्क्रीन की बात कर रहा हूं, लेकिन अब आप अपने मोबाइल में ऑफ स्क्रीन टाइम में भी डिजिटल क्लॉक, एनालॉग क्लॉक, वो भी बहुत ही डिजाइनेबल आप सेट कर सकते हैं। साथ ही आप अपने मोबाइल की ऑफ स्क्रीन पे वो कोटेशन सेट कर सकते हैं जो आपको हमेशा मोटिवेटेड रखती है। आइएगा, मैं इसमें ऑफ स्क्रीन क्लॉक यानी कि AlwaysOnDisplay के फीचर के बारे में आपको बताने वाला हूं। वीडियो को शुरू करते हैं, लेकिन उससे पहले यदि आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिएगा और चेक कर लीजिएगा अभी तक आपने बेल आइकन प्रेस किया है या नहीं। इस वीडियो में हम सीखने वाले हैं AlwaysOnDisplay का जो फंक्शन ColorOS 11 के अंदर बहुत ही ज्यादा अपग्रेड कर दिया गया है, उसकी सेटिंग कैसे करें। आप अपने मोबाइल में सबसे पहले सेटिंग आइकन पर क्लिक करेंगे। सेटिंग आइकन पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर ऑप्शन आ रहा है पर्सनलाइजेशन का, तो आप पर्सनलाइज करने के लिए सबसे पहले इस ऑप्शन पर टैप करें और सबसे पहले जो ये कलरफुल यहाँ पर लिखा हुआ है AlwaysOnDisplay, इस पर आप टैप करेंगे। AlwaysOnDisplay के ऑप्शन पे आपको बहुत सारे ऑप्शन यहाँ पर देखने के लिए मिल जाएंगे। जैसे कि सबसे पहले यहाँ पर हर किसी ऑप्शन को ऑन करना पड़ता है। जैसे इसे ऑन करेंगे तो और भी ज़्यादा प्रीव्यू विंडो आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल जाएंगी। प्रीव्यू विंडो के अंदर सबसे पहले ऑप्शन है कि आप अपने अकॉर्डिंग जो मैंने आपको बताया था कि एनालॉग, डिजिटल या फिर कस्टम पैटर्न्स यहाँ पर दिए गए हैं। कस्टम पैटर्न में से जो भी पैटर्न आप चाहते हैं, जैसे कि ये एक पैटर्न है, इसमें जो प्रीव्यू विंडो के अंदर जिस तरीके से दिखाई दिया, इस तरीके से आपको प्रीव्यू विंडो की तरह ही जब आप मोबाइल की स्क्रीन को ऑफ कर देंगे तब आपकी मोबाइल की स्क्रीन पर वो शो करेगा। या फिर इसमें भी कलर डिफरेंट है, जो आपके नीचे यहाँ पर ऑप्शन दिया गया है, जो डेट है, टाइम है या फिर एप्लीकेशन है, इनके कलर को भी आप चेंज कर सकते हैं। देखिएगा, मैं डेट और टाइम जो 74% बैटरी है इसके कलर को भी अपने अकॉर्डिंग रख सकता हूँ। मान लीजिएगा मैं यहाँ पर डिजिटल क्लॉक चाहता हूँ या एनालॉग क्लॉक चाहता हूँ। अभी तक यहाँ पर डिजिटल क्लॉक आ रही है। उसके बाद यदि मैंने जैसी एनालॉग क्लॉक किया तो एनालॉग के अंदर भी दो सुइयां यहाँ पर आ गई हैं और ये भी रन होने लगी हैं। तो ये एनालॉग और डिजिटल टाइम भी आप सेट कर सकते हैं। डिजिटल चाहते हैं डिजिटल रख सकते हैं, एनालॉग चाहते हैं एनालॉग रख सकते हैं, या फिर आप दोनों भी रख सकते हैं। उसके बाद नीचे ऑप्शन है डेट, बैटरी एंड नोटिफिकेशन। देखिएगा यहाँ पर डेट आ रही है, उसके बाद बैटरी परसेंटेज और ये नोटिफिकेशन। तो यदि आप डेट नहीं चाहते हैं तो डेट के ऑप्शन को रिमूव कर दीजिएगा, बैटरी परसेंटेज नहीं चाहते हैं या फिर नोटिफिकेशन नहीं चाहते हैं, और यदि आप डिजिटल भी हटा देंगे तो सिर्फ आपको एनालॉग क्लॉक दिखाई देगी।
इसके अकॉर्डिंग आप चूज़ कर सकते हैं। और जैसे ही इसे अप्लाई करेंगे, इनमें से किसी भी, जैसे कि मुझे सबसे जो मेरा फेवरेट है वो ये मेरा फेवरेट है, जो कि मुझे बहुत ही अच्छा लगता है। ये प्रीव्यू विंडो के अंदर मैं एक बार आपको दोबारा दिखा देता हूँ। जैसे ही मैंने इस पर टैप किया तो प्रीव्यू विंडो के अंदर देखिएगा बहुत ही अच्छे से ये बन कर आता है। इसमें भी यदि आप डिजिटल, एनालॉग या फिर डेट, बैटरी और नोटिफिकेशन, यदि आप कुछ नहीं चाहते हैं, आप सिर्फ कलर थीम चाहते हैं तो आप इसको अप्लाई कर दीजिएगा। और जब आप नोटिफिकेशन पैनल को आप सॉरी आप मोबाइल की ऑफ कर देंगे तो इस तरीके से आपके मोबाइल पर ये शो करने वाली है। ये देखिएगा जो यहाँ पर कलर है वो शो कर रहा है कि आपकी जो मोबाइल की ऑफ स्क्रीन पे इस तरीके से आपको डिज़ाइन मिलेगा। अब मैं एक चीज़ आपको इंपॉर्टेंट चीज़ और बताने वाला हूँ। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है यहाँ पर टेक्स्ट। यदि आप चाहते हैं आपके मोबाइल पर ऑफ स्क्रीन पे आपकी वो फेवरेट कोटेशन हो जिस जो आपको हमेशा मोटिवेट रखती है, तो आप किसी भी टेक्स्ट को यहाँ पर डिज़ाइन दिया गया है इस तरीके से आप रख सकते हैं, या सेकंड में आप हॉरिजॉन्टल, वर्टिकल, या फिर आप जो इस तरीके से आप रख सकते हैं। इसके अंदर जैसे ही मैंने ये चूज़ किया है, इसमें भी कलर कॉम्बिनेशन को आप अपने अकॉर्डिंग सेट कर सकते हैं, आप किस कलर में चाहते हैं। मैं ये कलर भी चूज़ कर सकता हूँ, ये डिफरेंट डिफरेंट कलर हैं आपके पास। सेकंड है इनका अलाइनमेंट कि आप अपने अकॉर्डिंग किस अलाइनमेंट में इसे चाहते हैं, left side, right side, downward side, up side. यहाँ पर सिक्स तरह की के अलाइनमेंट है। Plus text size, text size में आप कितना बड़ा टेक्स्ट चाहते हैं, कितना छोटा टेक्स्ट चाहते हैं, उसे भी आप इंक्रीज डिक्रीज कर सकते हैं अपने अकॉर्डिंग। ये है टेक्स्ट साइज का ऑप्शन। मैं इसे थोड़ा छोटा कर देता हूं ताकि वो दिखे। उसके बाद है यहाँ पर टेक्स्ट वेटेज, यानी कि आप यदि इसे स्मॉल करेंगे तो वो कितना बोल्ड या कितना लार्ज होना ज़रूरी है वो यहाँ पर आप सेट कर सकते हैं। और इम्पॉर्टेंट पॉइंट है यहाँ पर देखिएगा, एक ऑप्शन दिया गया है करेक्टर स्पेसिंग। जैसे ही मैं इसे प्लस के ऑप्शन पे लेके जाऊंगा तो ये करेक्टर जो हमारे करेक्टरिस्टिक हैं उसके स्पेस को बढ़ा देगा। यदि मैं माइनस करूंगा तो ये बहुत ही श्रिंक कर देगा उसे। उसके बाद यहाँ पर ऑप्शन आ रहा है लाइन स्पेस। ये देखिएगा लाइन स्पेस का ऑप्शन है, यदि आप इसे इंक्रीज करेंगे तो इसकी लाइन के अंदर जो स्पेस है वो इंक्रीज हो जाएगा, और यदि आप इसे डिक्रीज करेंगे तो लाइन स्पेस को डिक्रीज हो जाएगा। ये बहुत ही अच्छी चीज़ मुझे लगी यहाँ पर। और यदि आप चाहते हैं कि मेरे नोट पैनल पर यानी कि ऑफ स्क्रीन पे टाइम शो करे तो आप इसे टाइम को यहाँ से ऑन कर सकते हैं। यदि आप नहीं चाहते हैं तो नहीं रख सकते हैं। डेट, बैटरी, नोटिफिकेशन इस तरीके से आप यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पर ज़रूरी नहीं है कि आप यही रखें, इसमें आप कोई भी टेक्स्ट अगर आप चाहते हैं तो यहाँ पर टेक्स्ट का कॉलम है, इसमें आप एडिट कर सकते हैं, जो आपका मन चाहे आप उसे यहाँ पर टैप करके एडिट कर सकते हैं। यहाँ से इसे रिमूव कर दीजिएगा और मैं यहाँ पर एक टेक्स्ट लिख देता हूँ, the mobile The mobile setting जो मैंने यहाँ पे लिखा और उसके बाद मैं उसे एंटर करूँगा तो ये मेरा एक टैक्स यहाँ पर तैयार हो गया है। और मैं इसे जैसे ही अप्लाई करूँगा तो मेरे पास इस तरीके का ऑप्शन आएगा और मैंने इसे जैसे ही अप्लाई के ऑप्शन पे किया तो ये डायरेक्टली यदि मैं मोबाइल की स्क्रीन को ऑफ करूँगा तो मुझे यहाँ पर ये शो करेगा। देखिएगा द Mobile Setting का ऑप्शन यहाँ पर शो कर रहा है। यदि मैं इसकी स्पेसिंग थोड़ी कम कर देता तो ये जो जी नीचे आ रहा है ये ऊपर की साइड आ जाता है। इस तरीके से बहुत सारी आप एनालॉग डिजिटल कस्टमाइजेशन कर सकते हैं। मैं कुछ चीज़ें और भी आपको दिखा देता हूँ। हाँ, ये देखिएगा यहाँ पर डिफरेंट डिफरेंट तरीके के टेक्स्ट हैं जिन्हें आप यूज़ कर सकते हैं। जो एनालॉग क्लॉक हैं वो भी बहुत सारी एनालॉग क्लॉक हैं जिन्हें आप यूज़ कर सकते हैं। डिजिटल क्लॉक है, इसको भी आप यूज़ कर सकते हैं अपने अकॉर्डिंग। जैसे कि ये भी, ये वाली क्लॉक भी बहुत अच्छी लगती है। मैं इसे अप्लाई करके एक बार देख लेता हूँ। ये मैंने अप्लाई किया और जब मेरा मोबाइल ऑफ होगा या कहीं टेबल पे रखा होगा तो मुझे ये डिजिटल क्लॉक इस तरीके से दिखाई देगी, ताकि मैं अपने मोबाइल में दूर से भी टाइम देख सकता हूँ। तो ये पर्सनलाइजेशन आपको कैसा लगा प्लीज़ मुझे ज़रूर कमेंट बॉक्स में बताइएगा। क्या आपके पास अभी तक एंड्रॉयड 11 है, क्या आप इसे अपडेट कर चुके हैं, प्लीज़ ज़रूर लिखिएगा।
Thank you so much यदि आप इस वीडियो को अभी तक देख रहे हैं, क्योंकि दुनिया में बहुत कम लोग ऐसे हैं जो अपना टाइम नॉलेज पर इन्वेस्ट करते हैं और आप उनमें से एक हैं। और ऐसी ही बहुत सारी नॉलेज मेरे चैनल पर दी गई है, तो प्लीज सब्सक्राइब करना और वीडियो को लाइक करना ना भूलें और प्लीज शेयर कीजिएगा ताकि दूसरे लोग भी इसका बहुत ही बेनिफिट उठा सकें। Thank you so much, have a nice day.